हेलो फ्रेंड, आज मैं एकदम नए तरीके से market jaisa ghar mein chips banane ka recipe आप लोग के साथ शेयर करूँगी। ना उबालने का झंझट और ना सुखाने का। market में जैसा पैकेट में chips मिलता है बिल्कुल वैसा ही chips मिनटों में घर में बना करके बच्चों को खिला सकते हैं। और देखने में भी बिल्कुल market के chips जैसा ही दिख रहा है और टेस्ट भी बिल्कुल market के chips जैसा ही बन के तैयार हुआ है। तो चलिए बिना देर किए हुए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। chips बनाने के लिए यहाँ मैं चार बड़े साइज़ का आलू ले ली हूँ। आप अपने हिसाब से आलू ले लीजिए जितना आपको chips बनाना है। और अब छील लेंगे। अभी market में बहुत ही अच्छे आलू आ रहे हैं और सस्ते भी आ रहे हैं, तो क्यों ना सस्ते आलू का फ़ायदा उठाया जाए। इसी तरह सारा आलू छील लेंगे और एक बाउल में पानी लेंगे और आलू को पानी में डालते जाएंगे, तो जो भी इसमें स्टार्च होगा निकल जाएगा, तो chips सफ़ेद बनेगा। और अब एक बर्तन में पानी ले लेंगे और chips काटने वाला मशीन ले लेंगे और इस तरह से chips काट लेंगे। सारा chips इसी तरह काट लेंगे और एकदम पतला पतला chips काटना है, मैं दिखाती हूँ। इस तरह से पतला पतला chips काट करके तैयार करना है हमको। आप देख सकते हैं बिल्कुल ही पतला chips है। सारा chips काट ली मैं, मैं एक बार फिर दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पतला और ट्रांसपेरेंट chips है। इसी तरह का chips काट करके तैयार करना है, तभी market jaisa chips बनके तैयार होगा। और अब chips को पानी में अच्छे से डिप कर देंगे और पंद्रह से बीस मिनट इसी तरह पानी में छोड़ देंगे, तो जितना भी स्टार्च होगा सारा निकल जाएगा, तो एकदम सफ़ेद chips बनेगा। लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो गया है। अब दो तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे। आप चाहें तो पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा भी रख सकते हैं। धो करके पानी छान लिए। अब एक साफ कपड़ा ले लेंगे, कोई भी साफ कपड़ा ले लीजिए। और अब chips को इस पर डाल देंगे और इस तरह से हम पोंछ करके बनाते हैं, तो बहुत ही समय लग जाता है पोंछ करके chips को सुखाने में और उतना अच्छे से सूख भी नहीं पाता है। तो आज मैं एक नया तरीका आप लोग को बताऊंगी chips को सुखाने के लिए। मिनटों में आप ढेर सारा chips सुखा सकते हैं इस ट्रिक से। कपड़ा को इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे, मोड़ लेंगे और अच्छे से बांध लेंगे। इस तरह से अच्छे से टाइट बांध लेंगे ताकि खुले नहीं। आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से बांध लीजिए। और पोटली हमें एकदम फिट नहीं बनाना है, एकदम टाइट नहीं बनाना है। कपड़ा थोड़ा छोड़ करके ही ऊपर ही बांधना है हमको, इधर थोड़ा लूज रखना है। आप देख सकते हैं इस तरह से।
और अब इस पोटली को washing machine में डाल देंगे और कपड़ा सुखाने का जो सेटिंग होता है स्पिन का, उस पर सेट कर देंगे। ये स्पिन का सेटिंग पे सेट कर देंगे और मशीन ऑन कर लेंगे। ये हमारा सेटिंग चौदह मिनट का है, लेकिन चौदह मिनट हम मशीन को नहीं चलाएंगे, पाँच से सात मिनट ही चलाएंगे। पाँच से सात मिनट में बहुत अच्छे से chips सूख जाता है, ड्राई हो जाता है। इस ट्रिक से आप मिनटों में ढेर सारा chips सुखा सकते हैं। और आप लोग को लग रहा होगा chips टूट जाएगा, लेकिन chips बिल्कुल नहीं टूटता है। मैं निकाल करके दिखाऊंगी। और आप कोई भी मशीन में सुखा सकते हैं, आपके पास जो भी मशीन है उसमें आप सुखा सकते हैं। छः सात मिनट हो गया, अब मशीन ऑफ कर देंगे। अभी मशीन लॉक है, दो मिनट बाद अपने आप अनलॉक हो जाएगा। मशीन अनलॉक हो गया। अब chips को निकाल लेंगे और खोल करके मैं दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं chips एक भी नहीं टूटा है और बहुत अच्छे से ड्राई हो गया है। आप कपड़े से पोंछेंगे तो इतना अच्छे से chips ड्राई नहीं हो पाता है, ऊपर का पानी ही कपड़े से पोछा पाता है और chips के अंदर जो पानी है वो नहीं सूख पाता है, तो तलते समय ज़्यादा समय लग जाता है। अभी chips बिल्कुल ड्राई हो गया है। और अब chips के लिए मसाला बना लेते हैं। एक मिक्सी का जार ले लेंगे छोटा वाला, एक चम्मच नमक डाल लेंगे, आधा छोटा चम्मच मिर्च पाउडर डाल लेंगे, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला और ढक्कन बंद करके एक दो बार चला लेंगे तो मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गया। आप चाहें तो कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं। यहाँ मैं आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। साथ में डाल करके मिक्स कर लीजिए, मैं बाद में डाल रही हूँ। एक कटोरी में निकाल लेंगे। और अब एक कटोरी में दो चम्मच नमक ले लिए हैं और थोड़ा सा पानी डाल करके मिक्स कर लेंगे, घोल लेंगे। और इस पानी को chips के ऊपर डालेंगे तो chips में इक्वल नमक का टेस्ट आएगा। और अब चलते हैं chips तलने। कढ़ाई में तेल गरम कर लिए हैं और तेल अच्छा गरम होना चाहिए और गैस का फ्लेम हाई रखना है। और थोड़ा-थोड़ा chips डाल लेंगे। एक बार में जितना कढ़ाई में अच्छे से chips आ सकता है उतना डाल लीजिए। और आधा मिनट बाद नमक का घोल chips के ऊपर थोड़ा-थोड़ा डाल लेंगे। आधा चम्मच घोल को थोड़ा-थोड़ा करके दो तीन बार में सभी जगह अच्छे से डाल लेंगे तो chips में नमक का इक्वल टेस्ट आएगा। और हाई फ्लेम पे chips को क्रिस्पी होने तक तल लेंगे।
चिप्स क्रिस्पी हो गया है, अब निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सफ़ेद चिप्स बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल ही लाल नहीं हुआ है, एकदम market jaisa chips दिख रहा है। इसी तरह सारा चिप्स तल लेंगे और market में पैकेट में जो चिप्स मिलता है वो बच्चे बहुत पसंद करते हैं और वो कॉस्टली भी पड़ता है। तो आप कम खर्च में इस तरह से बच्चों को market jaisa chips ghar mein बना करके दे सकते हैं। और आपके पास washing machine नहीं है तो थोड़ी देर पंखे के नीचे सुखा लीजिए, ऊपर का पानी सूखने तक, उसके बाद तल लीजिए। ये हमारा बिल्कुल market jaisa instant chips बनके तैयार हो गया। मैं दो जगह अलग-अलग रखी हूँ, एक में मसाला मिलाऊंगी और एक सादा छोड़ दूँगी। जैसा पैकेट में हल्के फुल्के चिप्स मिलता है बिल्कुल उसके जैसा टेस्ट आता है इस चिप्स का। और चटपटा बनाना चाहते हैं तो ऊपर से मसाला छिड़क करके और इस तरह से मिक्स कर लीजिए, तो ये हमारा चटपटा चिप्स बनके तैयार हो जाएगा। और आप आवाज़ से समझ सकते हैं बिल्कुल market के chips जैसा क्रिस्पी चिप्स बनके तैयार हुआ है। एक मैं तोड़ के भी दिखा देती हूँ। और ये देखने में भी बिल्कुल market के chips जैसा दिख रहा है और खाने में भी बिल्कुल टेस्ट वैसा ही लगता है। तो फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। यदि ये हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो चैनल के नीचे लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए
और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।